हेलो फ्रेंड शिवांगीज किचन न्यू में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज में बनाने जा रही हूँ एकदम जूसी बालुशाई तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे के आने वाले वीडियोज की नोटिकेशन आपको मिलती रहें तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बालुशाई बनाने के लिए हम सबसे पहले चास्णी तैयार कर लेंगे और इसके लिए मैंने ये एक कटोरा लिया है, इसके नाफ से मैं दो कटोरा चीनी डालूँगी इसमें और इसका आधा पानी, एक कटोरा इसमें पानी एड़ कर लोंगी तो अब मैंने इसको यहाँ पे गैस पे रख लिया है और यहाँ पर हम चास्नी तयार कर लेंगे चास्नी हमें एक या दो तारगिनी बनानी है हमें ये मेल्ट करना है जैसे कि आप देख रहे हैं और बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे जिससे कि ये चीनी हमारे नीचे न लगे पतीले में तो बहुत ही सिंपल से इस टेप में बहुत ही टेश्टी और जूसी पर्फेक्ट तरीके से हम बालुशाई घर पे बना सकते हैं तो यहां पर हमारी चास्टी बन के तयार हो गई है और अब हम इसमें थोड़ा सा इलाइची पाउडर भी एड़ कर लेंगी और अब हम यहां पर आठे का डो तयार कर लेंगे तो इसके लिए मैंने यहां पर यह उसी कटोरे से डेट कटोरा या पोने दो कटोरे मैंने मैदा लिया है और यह आदे चमच के आसपास बेकिंग पाउडर लिया है और आदे चमच नमक लिया है इन तीनों चीजों को mix करने के बाद यह मैंने यहां पर refined oil लिया है आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं तो मैं इसको भी इसमें add कर लूँगी और हमें कितना oil गी डालना इसमें इसकी पैचाना हो इससे करेंगे कि अगर हम इस आठे को bind करते हैं तो यह हाथ में मुठी बननी चाहिए इसकी बहुत जादा भी हमें oil गी add करना है और बहुत कम भी नहीं बहुत कम करेंगे तो उसमें चिपचिपा हो जाएगा और बहुत जादा करेंगे तो मैदा फट सकता है तो और गी को पैचानने का कि इतना डालना इसके लिए हमारा परफेक्ट यही रहता है हम आठे को ऐसे मुठी में लें और इसको बाने तो अगर हमारा मुठी में बन जाए आठा बाइंड हो जाए तो इसका मतलब आप और नहीं डालना इसमें और आठे का डो हमें बिल्कुल सॉफ्ट नीक पूरी के नहीं लगाना इसका है केवाल इतना करना है कि यह सारा मैदा कठा करना है और इसको अच्छे से गूंदा नहीं है तो देखो आप जैसे देख सकते हैं कि यहां पर बाइंड होने लग गया है तो अब हमारा यह आठा परफेक्ट हो चुका है इसमें हम और ओयल एड नहीं करेंगे अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी भी लाएंगे और इसका डू तैयार कर लेंगे तो जैसे कि मैंने बताया इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है और सॉफ्ट नहीं बनाना है क्योंकि ऐसा करेंगे हम तो फिर इसमें लेयर नहीं बन पाएंगे अच्छे से तो यहां पर हमारा मैदा तयार हो गया और अब हम इसने इसमें चकले में फैला देंगे और इसको अपने हाथ उसे चोड़ा करके और बीच से कट कर लेंगे फिर इसको इसके उपर रखके फिर इसको फैलाएंगे और इसी तरीके से फिर इसको बीच से कट कर लेंगे तो यह प्रोसेस हमें कम से कम आठ या नौ बार रिपीट करनी है इसको आठ उसके से पू़ादक मिस बार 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 रखके वथा थार सत्स्वी दियमते और वारड़ा उसे चोईको ऊड़ा हाँ जला हुआ将 दाम आठ बार बार Drug जांशव अब हम आठे को चार पार्ट में डिवाइड करके और इसको ऐसा पहले इसको इसे लंबे शेप में और इससे गोलियां छुट छुट लोगियां ले लेंगे और इनको दूसरी तरफ हम यहां पे चूले पे और रख देंगे गरम करने के लिए और इसको लो फ्लेम पे गरम करना है अब हम यह गोल गोल लेकर इसकी गोल गोल बनाएंगे जैसे के हम रोटी के लिए बनाते हैं और इसके बीच में छेद कर देंगे तो इस तरीके से हम बाल शाय तैयार कर लेंगे अग्त-प्ण केसर भी ले सकते हैं लेकिन मेरे पास केसर भी था नहीं है तो मैंने फूट अब अच्छा आजाएं और यहां पर हमारा तेल भी अच्छे से गरम हो चुका है जैसे कि मैंने यहां पर चेक किया और यह आटक की गोली डाली तो अब हम एक एक करके इसमें सारे बालुशाय अपने डाल देंगे और इनको लो फ्लेम पर गरम करना है और जब यह एक साइड अच्छे से पक जाएं तभी हमें इन्हें दूसी साइड करना है दूसी साइड इनको पलटना है बड़े ध्यान से और बहुती आसानी से बहुती टेश्टी वालुशाय घर पे बन जाते हैं एक्दम से परफेक्ट तरीके से जैसे की बाहर मार्केट से हम खरीते हैं अच्छी शॉप से उस परकार की घर पे बन जाते हैं बस छोटी छोटी चीजे ध्यान रखनी होती हैं अगर हम कोई भी चीज बना तो जिस वीडियो को हम फॉलो कर रहे हैं उसमें हमें बिलकुल भी-सकट नहीं करनी हैं कि उन्हीं चीजों से हमारी मिठाई या कोई भी रेश्वी बिगर सकती है तो छोट छोटी बातों का ध्यान रखना है और यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं यह इदम से गोल्डन ड्राउन हो गए हैं पक गए हैं अच्छे से तो अब हम इनको निकाल लेंगे यहां से और चास्ती में डाल देंगे चास्ती में हमें बहुत देर तक बालोशाई नहीं रखने हैं कम से कम 5 मिनटी हम इनको रखेंगे और फिर निकाल लेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर मैं एक ही करके इनको निकाल लेती हूँ और यहां चास्टी में डाल दिये चास्टी में यह अच्छी से डूग गए हैं इनको दूसरी साइट पी पलट लेंगे और चार-पांच मिनट बाद हम इनको निकाल लेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर यह लग रहे हैं और यहां पर चाहिन का कलर निकल के आया है तो फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक के लिए हेल्दी खाईए हेल्दी रहिए टेक्र एंड बावाई जया हुँ है